हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 19 फरवरी 2022 और आज के 14 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर मैं यहाँ पर आ चुका हूँ। तो ये दोस्तों कुछ यहाँ पे अपडेट्स रहने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देख लीजिएगा दोस्तों। मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स ही मैं आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आता हूँ डेली। ओके, चलिए दोस्तों शुरू करते हैं फिर पहली अपडेट के साथ। तो ये रही पहली अपडेट, दियोट स्थित बाबा बालकनाथ मंदिर में लंगर शुरू। कोरोना के मामले बढ़ने के बाद बंद की थी मंदिर में लंगर व्यवस्था। तो यहाँ पर जो है अब फिर से जो है श्रद्धालुओं को बड़ी राहत मिलेगी। तो उत्तर भारत के प्रसिद्ध सिद्धपीठ बाबा बालकनाथ मंदिर में लंगर व्यवस्था शुरू हो गई है। इससे मंदिर में आने वाले सैकड़ों श्रद्धालुओं को बड़ी राहत मिलेगी। तो रोज़ाना 500 से 1000 श्रद्धालु यहाँ लंगर ग्रहण करते हैं, जबकि मेलों के दौरान जो है लंगर ग्रहण करने वालों की संख्या बढ़ जाती है। तो ये दोस्तों पूरा आप पढ़ना चाहो तो यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। तो दोस्तों पुलिस भर्ती के लिए यहाँ पे एक अपडेट। तो पुलिस भर्ती पहले दिन 425 अभ्यर्थियों ने पास किया ग्राउंड। जनवरी में स्थगित हुई पुलिस आरक्षी भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा फिर शुरू। शुक्रवार को बुलाए गए 690 अभ्यर्थियों में से 614 ही पहुंचे मैदान में। जनवरी माह में बारिश और कोरोना के कारण स्थगित हुई पुलिस भर्ती की शारीरिक दक्षता परीक्षा शुक्रवार से जो है पुलिस लाइन दोसड़का के मैदान में शुरू हुई है। पहले दिन 425 युवाओं ने मैदान की बाधा पार किया है, जबकि 189 अनुत्तीर्ण हुए हैं। आरक्षी पद के लिए शारीरिक मानसिक मानक और शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने के लिए कुल 690 पुरुष अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। इनमें से 614 पुरुष अभ्यर्थी ही पहुंचे। इन पंजीकृत पुरुष अभ्यर्थियों में से 425 ने शारीरिक मानक और शारीरिक दक्षता परीक्षा उत्तीर्ण की है और ये बाकी जो है अनुत्तीर्ण यहाँ पे हुए हैं। वहीं 4 जनवरी को जिन 270 महिला अभ्यर्थियों को की केवल शारीरिक दक्षता परीक्षा लंबित रह गई थी और जिन 1238 महिला अभ्यर्थियों को 4 जनवरी को रिपोर्ट के लिए बुलाया गया था, वे खराब मौसम के कारण पंजीकृत नहीं हो पाई थी। उन सभी महिला अभ्यर्थियों को अब शारीरिक दक्षता एवं शारीरिक मानक परीक्षा में भाग लेने के लिए 19 फरवरी को बुलाया गया है, यानी कि आज के दिन के लिए बुलाया गया है। पूर्व में जिन शेष बचे पुरुष अभ्यर्थियों को 8 से 11 जनवरी तक शारीरिक दक्षता एवं शारीरिक मानक मानक परीक्षा में भाग लेने के लिए बुलाया गया था, उन्हें अब इस परीक्षा में भाग लेने के लिए 20 से 23 फरवरी तक जो है बुलाया गया है। ठीक है, बाकी आप यहाँ पे पढ़ ही सकते हो दोस्तों, पूरा यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। 21 तक मौसम साफ, 22 फरवरी को बारिश बर्फबारी के आसार। तो प्रदेश में 21 फरवरी तक मौसम साफ बना रहने का पूर्वानुमान है। पश्चिमी पश्चिमी विक्षोभ की सक्रियता से 22 फरवरी को प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी होने की संभावना है। 22 को अधड़ का येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। शुक्रवार को राजधानी शिमला सहित प्रदेश के सभी क्षेत्रों में मौसम साफ रहा।
धूप खिलने से ऊना में अधिकतम तापमान, तो ये तापमान सभी का आप देखना चाहते हो आप देख सकते हो, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। निजी कॉलेजों की मान्यता फीस ढांचा जांचेंगी कमेटियां। बीएचएम डिग्री मामला, चार के बजाय तीन साल में डिग्री करवाने पर विनियामक आयोग ने कसा सिकंजा। तीन मार्च को दोबारा होगी मामले की सुनवाई। तकनीकी शिक्षा विश्वविद्यालय और यूजीसी से भी आयोग ने मांगा स्पष्टीकरण। तो बैचलर इन होटल मैनेजमेंट की डिग्री करवाने वाले निजी कॉलेजों पर निजी शिक्षण संस्थान विनियामक आयोग ने सिकंजा कस दिया है। इन कॉलेजों की मान्यता, फीस स्ट्रक्चर, डिग्री अवधि की जांच के लिए कमेटियां गठित कर दी गई हैं। तकनीकी शिक्षा विश्वविद्यालय हमीरपुर और यूजीसी से भी आयोग ने स्पष्टीकरण मांगा है। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय का लिखित में जवाब आने के बाद इस आयोग इस बाबत आगामी कार्रवाई जो है करेगा। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। अब चार हज़ार लोक मित्र केंद्रों में भी मिलेगा बाजार से पंद्रह प्रतिशत सस्ता राशन। खाद्य आपूर्ति निगम ने संचालक सीएससी कंपनी को केंद्रों में जगह उपलब्ध कराने के लिए कहा। मार्च अप्रैल से होगी सप्लाई। तो लोक मित्र केंद्रों में सस्ता राशन और रोजमर्रा की वस्तुएं उपलब्ध कराई जा रही हैं। सरकार की ओर से विभाग की औपचारिकताएं जो है पूरी कर ली गई हैं। खाद्य आपूर्ति मंत्री राजेंद्र गर्ग जी ने यह कहा है। बारह नामी कंपनियों के साथ MOU sign. Tata marble, Alpha, Mother Choice, Devdarshan धूप, फार्मा फील्ड आदि कंपनियों का सामान उपलब्ध होगा। हिमाचल प्रदेश में साढ़े अठारह लाख राशन कार्ड उपभोक्ताओं के साथ साथ अन्य लोगों को भी अब बाजार मूल्य से पंद्रह फीसदी तक जो है सस्ता राशन अन्य सामान मिलेगा। यह सामान नामी कंपनियों का होगा। इनमें आटा, चावल, मसाले, हर तरह की दालें, साबुन, बॉडी पाउडर, क्रीम और अन्य रोज़मर्रा की वस्तुएं जो है शामिल रहेंगी। तो ये दोस्तों यहाँ पे एक लेटेस्ट अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। परीक्षा फॉर्म भरने के लिए तिथि बढ़ाएं। तो एनएसयूआई ने हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय यानी कि HPU से यूजी और पीजी की परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन ऑफलाइन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि बढ़ाने की मांग जो है यहाँ पे की है। एनएसयूआई के राज्य सचिव ने कहा है कि विश्वविद्यालय प्रशासन परीक्षा फॉर्म भरने में पेश आ रही तकनीकी दिक्कतों को देखते हुए अंतिम तिथि उन्नीस फरवरी से आगे बढ़ाया जाए। तो यहाँ पे बताया विश्वविद्यालय प्रशासन ने पीजी और अन्य कक्षाओं का परिणाम भी शीघ्र घोषित करने का आग्रह यहाँ पे किया है। तो ये दोस्तों आगे आप डेट एक्सटेंड करने के लिए कहा है, बट अभी तो मुझे मुश्किल ही लग रहा है। वैसे हो सकता है कि बढ़ा भी दें अगर दिक्कतें आ रही होंगी बहुत सारे स्टूडेंट्स को, तो हो भी सकता है बढ़ा दे, बट अभी क्योंकि डेट शीट आ चुकी है तो थोड़ा वैसे ही लग रहा है। बाकी देखेंगे, अगर बढ़ेगी तो आपको बता दूंगा, ठीक है। ये दोस्तों अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट, सरकारी स्कूलों को मिले पाँच सौ तिरासी नए टीजीटी। तो प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर की सिफारिश पर लिखित परीक्षा पास करने वाले पाँच सौ तिरासी नए टीजीटी को नियुक्ति दे दी है। इस बार बाबत जो है पत्र जारी कर दिया गया है। टेट पास तीन सौ पाँच, टीजीटी आर्ट्स एक सौ तिरतालीस नॉन मेडिकल और एक सौ पैंतीस मेडिकल टीजीटी को स्कूलों में नियुक्ति नियुक्त किया गया है। और अनुबंध पर इन शिक्षकों को मासिक वेतन बाईस हज़ार आठ सौ साठ रुपये वेतन मिलेगा।
तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। और दोस्तों अगर आपको कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके बताना मुझे, ठीक है। मैं देखूँगा दोपहर को अगर टाइम लगा तो मैं वीडियोस के ऊपर बना दूँगा। जो कोई भी अगर आपकी कोई क्वेरी है, ठीक है, तो मुझे कमेंट करके बता देना इस वीडियो में। ओके, चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। हिमाचल के सरकारी स्कूलों में दो मार्च से पकेगा मिड डे मील। नर्सरी से आठवीं कक्षा तक के सवा पाँच लाख विद्यार्थियों को मिलेगा गर्म भोजन। तो हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों में दो मार्च से मिड डे मील पकेगा। नर्सरी से आठवीं कक्षा तक के सवा पाँच लाख विद्यार्थियों को गर्म भोजन देने की प्रारंभिक शिक्षा निदेशालय ने तैयारी शुरू कर दी है। मिड डे मील बनाने वाले वर्करों के लिए भी गाइडलाइन जारी कर दी गई है। चूड़ियाँ अंगूठी पहनकर भोजन नहीं बनाया जाएगा, दस्ताने पहनना जरूरी रहेगा। स्कूल में विद्यार्थियों को उचित दूरी में बैठाकर भोजन जो है परोसा जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। एच पी सी ए की बैठक आज टी ट्वेंटी मैच के लिए शुरू हो सकती है। टिकट बिक्री पेटीएम के माध्यम से होगा टिकटी टिकटों की ऑनलाइन बुकिंग। अभी तक ये रेट यहाँ पे हम यहाँ पे देख सकते हो, टिकटों के रेट है भाई ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। जून तक बनेगा देश के पहले पैराग्लाइडिंग स्कूल का भवन। तो मुख्यमंत्री पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह ने 2015 में की थी नेशनल पैराग्लाइडिंग स्कूल की घोषणा। तो बीड़ बिलिंग घाटी में देश का पहला नेशनल पैराग्लाइडिंग स्कूल प्रदेश के पर्यटन के लिए मील का पत्थर साबित होगा। तो ये दोस्तों अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। तकनीकी विश्वविद्यालय हमीरपुर की परीक्षाएँ शुरू। तो दोस्तों इनकी HPTU की जो है पिछले कल से यानी कि 18 फरवरी से एग्ज़ाम इनके स्टार्ट हो चुके हैं। तो ये आप देख ही सकते हो। बाकी डेट शीट वगैरह मेरे Telegram चैनल के ऊपर मैंने अपलोड कर दी है, वहाँ से आप इजीली इनको देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही। तीन हज़ार रुपये विलंब शुल्क के साथ चौबीस फरवरी तक जमा करवाएं फीस। तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के राज्य मुक्त विद्यालय एस ओ एस के तहत मार्च 2022 में होने वाली आठवीं दसवीं जमा दो की वार्षिक परीक्षाओं के लिए पंजीकरण की तिथि चौबीस फरवरी तक विलंब शुल्क तीन हज़ार रुपये के साथ बढ़ाई गई है, यानी कि तीन हज़ार रुपये भी एक्स्ट्रा लगेंगे। इस दौरान सभी प्रकार के आवेदन के पत्र केवल ऑफलाइन ही बोर्ड कार्यालय में स्वीकृत किए जाएंगे। इच्छुक परीक्षार्थियों को अपना ऑफलाइन आवेदन पत्र केवल संबंधित अध्ययन केंद्र के माध्यम से ही निर्धारित परीक्षा शुल्क और आवश्यक दस्तावेजों सहित बोर्ड कार्यालय में दस्ती तौर पर जमा करवाने होंगे। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। नेक्स्ट अपडेट ये रही। उनतीस मार्च से शुरू होंगी आठवीं दसवीं बारहवीं की दूसरे टर्म की परीक्षाएं। बारहवीं कक्षा की नियमित व एस ओ एस की डेट शीट। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने जारी की प्रस्तावित डेट शीट। दसवीं की नियमित एस ओ एस परीक्षा की डेट शीट। आठवीं दसवीं की सुबह दो जमा दो कक्षा की दोपहर के सत्र में होगी परीक्षा। तो ये दोस्तों यहाँ पे डेट शीट यहाँ पे बताई गई है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट। दोस्तों ये रही आपकी यूजी वालों के लिए बहुत बड़ी अपडेट। तो प्रथम द्वितीय वर्ष का रिजल्ट लेने के लिए देनी पड़ेगी बीस हज़ार रुपये फ़ीस। क्या मामला है दोस्तों, इसको देख लेते हैं थोड़ा सा। तो कोरोना काल में हुए थे प्रमोट, ग्यारह महीने का समय देने पर भी नहीं भरे परीक्षा फॉर्म। पिछली कक्षाओं के परीक्षा फॉर्म नहीं भरने के कारण रुका है इनका रिजल्ट। दो वर्षों से प्रमोट हो रहे यूजी प्रथम द्वितीय वर्ष के विद्यार्थी। तो यहाँ पर जो है कोरोना के चलते पिछले दो सत्रों से यूजी प्रथम और द्वितीय वर्ष के विद्यार्थी बिना परीक्षा ही प्रमोट हो गए हैं। इनमें बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिन्होंने समय पर प्रथम और द्वितीय वर्ष के परीक्षा फॉर्म ही नहीं भरे हैं। अब ये विद्यार्थी मार्च में अगली कक्षा की परीक्षाएँ देंगे। उन्हें पिछली कक्षाओं का रिजल्ट लेने के लिए परीक्षा फॉर्म भरने के साथ बीस हज़ार रुपये लेट फीस देनी पड़ेगी। हालांकि प्रदेश विश्वविद्यालय ने इन्हें परीक्षा फॉर्म भरने के लिए ग्यारह महीने का समय दिया था, बावजूद इसके इन्होंने पिछली कक्षाओं के परीक्षा फॉर्म समय पर नहीं भरे, इस कारण इनका रिजल्ट रुका हुआ है। यह सुविधा केवल उन्हीं विद्यार्थियों को मिलेगी जो कॉलेजों से पात्र होने के बारे में लिखवा कर लाएंगे। उधर परीक्षा प्रदेश विश्वविद्यालय के ऑर्डिनेंस और ईसी के निर्णय के अनुसार कुलपति के पास अधिकृत शक्तियों के तहत विद्यार्थियों को राहत देने के लिए लेट फीस का प्रावधान किया गया है। यदि विद्यार्थी परीक्षा बीस हज़ार रुपये फीस नहीं देना चाहते हैं तो वे लेट फीस के साथ पिछली कक्षा में ही परीक्षा देंगे। अच्छा, अगर ये फ़ीस बीस हज़ार रुपये फ़ीस नहीं देना चाहते हैं तो उनको लेट फ़ीस के साथ पिछली कक्षा में ही परीक्षा दे, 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 देंगे। विद्यार्थियों के पास एक और विकल्प रहेगा, इसमें इसमें भी चार सौ रुपये लेट फीस के साथ पिछली परीक्षा फॉर्म भरकर परीक्षा दे सकते हैं। यूजी डिग्री कोर्स के बहुत से ऐसे विद्यार्थी हैं जिन्होंने तय समय में ऑनलाइन परीक्षा भर नहीं भरे हैं। अब इनका प्रथम और द्वितीय वर्ष का परिणाम जो है लटक गया है। तो HPU के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर जी एस नेगी ने कहा है कि प्रमोट होने वाले यूजी के विद्यार्थियों को ग्यारह माह का समय परीक्षा भरने फॉर्म भरने के लिए दिया गया था। बावजूद इसके जिन्होंने फॉर्म नहीं भरे हैं उन्हें बीस हज़ार रुपये लेट फीस देनी होगी, तभी उनका पिछला रिजल्ट घोषित होंगे। पिछले जो रिजल्ट हैं उनके तभी घोषित होंगे। ऐसे विद्यार्थियों के पास पिछली कक्षा की परीक्षा में फिर कम फीस देकर अपीयर होने का विकल्प भी है। तो ये दोस्तों यहाँ पे यूजी वालों के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट अपडेट है, क्योंकि हो सकता है बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हो जिन्होंने एग्जामिनेशन फॉर्म ना भरे हों। ये सोचिए कि हम प्रमोट हो रहे हैं तो एग्जामिनेशन फॉर्म क्यों भरें, क्योंकि उन्होंने पहले बोला था कि एग्जामिनेशन फॉर्म भरने ही पड़ेंगे तभी वो प्रमोट तो हो गए होंगे। बट अभी ये एक नया जो है यहाँ पे बीस हज़ार रुपये फ़ीस देनी पड़ेगी या तो फिर पिछला जो लेट फ़ीस के साथ उनको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, बाकी देखते हैं ऑफिशियल जब आता है जब आपको मैं बता दूंगा। और ये थी दोस्तों आज की कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स, और आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट करके बता देना, दोपहर तक मैं वीडियो बनाने की ट्राई करूँगा। ठीक है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.